ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। 17 जनवरी 2023 को शनि ने अपना राशि परिवर्तन कर लिया है, कुंभ राशि में आ गए, अपनी मूल त्रिकोण राशि में आ गए, जहाँ बैठ के वो बहुत बली हो रहे हैं। ढाई साल यहीं रहने वाले हैं और 30 साल के बाद शनि यहाँ पर आए हैं, क्योंकि किसी भी राशि में शनि 30 साल के बाद ही आते हैं। तो अब मैं इस पे अपनी पूरी वीडियो बना चुकी हूँ, 12 राशियों में आपको क्या इफेक्ट आएगा वो भी बना चुकी हूँ। अब ये वीडियो मैं क्यों बना रही हूँ, क्योंकि ये परिवर्तन हम लोगों के जीवन में एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन लेकर के आ रहा है। क्योंकि इस परिवर्तन के समय देवगुरु बृहस्पति भी अभी अपनी ही राशि में बैठे हैं, मीन राशि में। देवगुरु क्या देते हैं? देवगुरु देते हैं हमें संस्कार, और शनि हमें क्या देता है? परंपराएं, परंपराओं से जुड़ा हुआ है, पुरानी चीजों से जुड़ा हुआ है, पुरातत्व विभाग से जुड़ा हुआ है। अब शनि हमें परंपराएं दे रहा है और गुरु हमें संस्कार दे रहे हैं। इस समय परंपराएं और संस्कार दोनों का मिलन होने वाला है। वो चीजें जो कि हम अपने धर्म की भूल गए थे, वो परंपराएं, वो संस्कार, वो वापस इस समय आने वाले। और 21 अप्रैल तक जब तक गुरु अपनी ही राशि मीन राशि में बैठने वाले हैं, जब तक वो मेष में ना चले जाएं, तब तक इस परिवर्तन के लिए एक नींव बन जाएगी। ऐसी नींव बन जाएगी कि लोग अपने धर्म को पूरी ऊर्जा से स्वीकार करेंगे, पूरे गर्व से स्वीकार करेंगे, और वो परंपराएं, वो पुरानी चीजें जो पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही थी, उसको कहीं ना कहीं शर्मिंदगी महसूस हो रही थी, ऐसा लग रहा था कि ये क्या है, अंधविश्वास है, उसको पूरे गर्व के साथ अपनाने वाले हैं, क्योंकि हमें गुरु संस्कार दे रहे हैं और शनि हमारी परंपराओं से जोड़ रहे हैं। ये वाला समय हमारे जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन लाएगा। ये बात मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करती हूँ। जैसे हमारे देश में जब मुगल आ गए थे और मुस्लिम साम्राज्य फैल रहा था, पूरी तरफ यही बात हो रही थी कि हमारा धर्म, हिंदू धर्म बेकार है, इसमें कुछ भी नहीं है, ये बिल्कुल हमें मानना ही नहीं चाहिए, इस तरीके की बातें हो रही थी। और जब अपने धर्म से लोग विमुख होकर अपना धर्म परिवर्तन कर रहे थे, उस समय तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना की, रामायण से रामचरितमानस की रचना की। रामचरितमानस में उन्होंने पूरा आदर्श परिवार दिखाया। राम जो कि एक आदर्श पुरुष थे, राम जिन्होंने बहुत बड़ा आदर्श प्रस्तुत किया लोगों के सामने, एक बहुत अच्छे राजा बने, बेटे बने, और इस तरीके के अच्छे तरीके से अपने रिश्तों को निभाया कि लोगों को अपने धर्म को लेकर शर्मिंदगी महसूस ना हो। उन्होंने धर्म की बातों को वापस जागृत किया, उन्होंने हिंदू धर्म की चीज़ों को वापस जागृत किया, लोगों के दिमाग में बिठाया, इस तरीके से बिठाया कि लोगों ने गर्व के साथ उसको स्वीकार किया और वापस अपने धर्म की तरफ आने लग गए। उन्होंने उसी समय अखाड़ों का भी निर्माण कराया, जहां वो चाहते थे मानसिक बल के साथ-साथ लोगों को शारीरिक बल भी मिले, वो मजबूत बने, अपने धर्म को स्वीकार करें और वापस अपना धर्म परिवर्तन ना करें। ये चीज उस समय हुई। और हमारे धर्म की चीजें जो कि खराब हो रही थी, इस समय वापस लेकर के आए। जो कि हमारे धर्म की चीजें खराब हो रही थी वो वापस ठीक होने लग गई। लोग अपनी परंपराओं से जुड़े, अपने संस्कारों से जुड़े। बस वही समय है अभी भी। ये 21 अप्रैल तक का जो समय है, लोग कहीं ना कहीं अपने संस्कारों से जुड़ने वाले बनेंगे और ये नींव बन जाएगी। और ढाई साल पूरे शनि के पास है, वो धीरे धीरे काम करते हैं शनि। उसके बाद आप देखिए किस तरीके से महापरिवर्तन हो जाता है इस ढाई साल में। कैसे लोग अपने धर्म को गर्व से स्वीकार करेंगे। वो बातें जिनको चोरी छिपे बोला करते थे, ऐसा लगता था अंधविश्वास है, उसके बारे में कोई स्वीकार नहीं करता था, शर्मिंदगी महसूस होती थी अपने की कहीं ना कहीं तीर्थ स्थान में ऐसा हो रहा है और लगता था नहीं ये तो अंधविश्वास है, हम किस मुंह से किसको बोले। लेकिन अब लोग छाती ठोक के उसको स्वीकार करेंगे। हाँ, हमारे यहाँ पे चमत्कार होते हैं, हमारे मंदिरों में इतनी शक्ति है, हमारे यहाँ के लोगों में इतनी शक्ति है। वो परंपराओं को मानने वाला समय आ गया। अब ये ढाई साल हमें वापस हमें धर्म की तरफ ले जाएगा और हम वापस बैलेंस हो जाएंगे, क्योंकि हम इम्बैलेंस हो गए थे। अब हिंदू धर्म को आप समझिए क्या है। हिंदू धर्म वो है जो कि प्राकृतिक ऊर्जाएं, प्राकृतिक संसाधन के हिसाब से उनके अनुसार चला जाए। जिस तरीके का प्राकृतिक वातावरण हो, जिस तरीके की प्राकृतिक स्थिति हो, या फिर जो भी परिवर्तन प्रकृति में हो रहे हैं, हिंदू धर्म उसके अनुसार ही चलता है कि प्रकृति के हम साथ चले, प्रकृति को सहेज के रखें, प्रकृति खराब नहीं होनी चाहिए, इन चीज़ों को लेकर के चलता है। लेकिन लोगों को इसको मानने में शर्मिंदगी महसूस होती है, वो अपने धर्म को नहीं मानते, अंधविश्वास मानते हैं। लेकिन ये सारी बातें वैज्ञानिक है। वो ऋषि मुनि जिन्होंने बहुत दूर से पहले ही उन ग्रहों की एक एक गति को बता दिया, चंद्रमा में पानी है कब का बता दिया, नासा में तो अभी पता चला ना, उन्होंने तो बहुत पहले ही बता। अभी जब हम पढ़ते हैं ज्योतिष में ग्रहों के बारे में, उनकी प्रकृति के बारे में, वही सारी चीजें आज के वैज्ञानिक भी ग्रहों के बारे में बोलते हैं। तो अपने धर्म के बारे में जो हमें शर्मिंदगी महसूस होती है, वो चीजें जो कि हम परंपराओं से शुरू से अपना रहे थे, जो हमारे संस्कारों में थी, जिसे अब अपनाने के लिए हम तैयार नहीं हो रहे थे, हमें शर्मिंदगी लग रही थी कि हम कैसे उन बातों को माने जब दुनिया तो अलग लीग पे चल रही है। लेकिन अब छाती ठोक के सब लोग उन चीज़ों को स्वीकार करने वाले हैं, मानने वाले हैं, और वो अपने धर्म को एक उस ऊंचाई पे लेकर के जाएंगे जहां की कल्पना हम चाह रहे हैं। हम सोचते हैं कि काश वहां हमारा धर्म चला जाए, हमारी संस्कृति चली जाए। अब हम उन चीज़ों को अपनाएंगे जिनको हम छोड़ रहे थे। क्यों? क्योंकि हमें जो ये प्राकृतिक वातावरण है, जो ये धरती है, हम इसके अगेंस्ट ही तो चल रहे थे, तभी तो इतनी महामारी हमारे पास आई, तभी तो भूकंप आते हैं, तभी तो इतनी ज़्यादा आपदाएं हमारे ऊपर आती हैं। अगर हम प्रकृति और इन प्राकृतिक वातावरण के हिसाब से, इन ऊर्जाओं के हिसाब से अपने जीवन को चलाएं तो कोई भी समस्या ना आए। लेकिन हम अपना जीवन अलग ही चला रहे होते हैं और ये प्राकृतिक ऊर्जाएं अलग ही चल रही होती है। इनमें हमेशा संतुलन रहता है। हम असंतुलन लाते हैं अपनी इच्छाओं की वजह से। हमें ज़बरदस्ती बहुत कुछ चाहिए होता है जो उस समय प्रकृति नहीं देना चाहती है, हम उसके साथ ज़बरदस्ती करते हैं और बस वहीं प्रॉब्लम्स आती हैं। जबकि हिंदू धर्म सिर्फ ग्रोथ की आप लोगों की बात नहीं करता है, वो बात करता है आध्यात्मिक ग्रोथ की, स्पिरिचुअल ग्रोथ की बात करता है। वहां बात करते हैं कि आप सब लोगों को लेकर के चलें, समाज की जिसमें भलाई हो, देश की जिसमें भलाई हो, दुनिया की जिसमें भलाई हो, और वो प्रकृति जो कि हमें सब कुछ देती है, हम उसके अनुरूप चलें। उसी हिसाब से तो हमारा एक एक व्रत बना है, एक एक त्योहार बना है प्रकृति के अनुसार। हम तो प्रकृति की ऊर्जाओं को लेकर के चलते हैं अपने साथ, जैसे प्रकृति जा रही है बस वैसे ही उसके पीछे पीछे चलते रहो। यही तो इस हिंदू धर्म का मकसद है। बस इससे ही हम विमुख हो गए, कहीं ना कहीं उन गहरी बातों को हमने अपने से दूर कर लिया और क्या किया, फिर अंधविश्वास आ गए, फिर कुरीतियां आ गई। अब अंधविश्वास कुरीति कुछ भी नहीं रहेंगे और ठोक के जो वैज्ञानिक चीज़ें हैं उनको हम छाती ठोक के मानने को तैयार हो जाएंगे। ये परिवर्तन हम लोगों के जीवन में, हमारे लाइफस्टाइल में, हमारी सोच में परिवर्तन लाने वाला है, हमारे बच्चों के संस्कारों में परिवर्तन लेकर के आने वाला है। और हम जिन चीज़ों से विमुख हो गए थे ना, वो सारी चीज़ें हमारे अंदर वापस आने वाली हैं। हमारे धर्म की लोग मंदिर जाना शुरू करेंगे, अपने तीर्थों में जाना शुरू करेंगे, अपनी संस्कृति को मानना शुरू करेंगे, अपने त्योहारों को मानेंगे, अपने जो उन्होंने वस्त्र अपने त्याग दिए थे, उन्होंने हिंदुओं के जो वस्त्र हैं उनको वापस पहनना शुरू करेंगे। अब देखिए किस तरीके से ढाई साल में ये चीज़ें बदलने वाली हैं और ये सब चीज़ें हम अपने अंदर महसूस करेंगे। ढाई साल के बाद देखते हैं कितना परिवर्तन हम लोगों के अंदर आ गया और कितना हमारी सोच में आ गया। उम्मीद करती हूँ कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और जैसे जैसे आप चेंज देखते रहेंगे ना अपनी लाइफ में, मुझे आप कमेंट करते रहिए, हाँ ये चीज़ हो गई और हम भी इस बात को महसूस कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद मेरी वीडियो पूरा देखने के लिए। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।